Lalu Yadav के बिहार आते ही मचेगा राजनीति में भगदड़। tejashwi yadav को बनाएंगे बिहार के मुख्यमंत्री, तख्ता पलट होगी। दरअसल आपको बता दें कि बिहार की राजनीति में महागठबंधन की जो वर्तमान सरकार है उसके अंदर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। पहले जेडीयू और आरजेडी आमने सामने थी और अब नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यू में जो है वो सब कुछ ठीक नहीं दिख रहा है। UpendraKushwaha ने आज जो बातें कही है, जिसके बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि सरकार बहुत ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाली है। क्योंकि UpendraKushwaha ने कहा है कि lalu prasad yadav के बीच और नीतीश कुमार क्या कुछ डील हुई थी और किन शर्तों पर सरकार बनी है, यह नीतीश कुमार बताएं। जिसके बाद नीतीश कुमार से भी सवाल किया गया तो उन्होंने सवाल को सिरे से खारिज कर दिया। यहां तक कि उन्होंने कहा कि उन पे कोई बयानबाजी नहीं, पार्टी का कोई भी नेता नहीं बोलेगा। अब देखिए, भविष्यवाणी कर रहे हैं बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री बीजेपी राज्यसभा सांसद SushilKumarModi। उन्होंने सीधे सीधे कहा है कि lalu prasad yadav और नीतीश कुमार के बीच डील हुई थी कि आने वाले दिनों में, बेशक अभी वो नीतीश कुमार के नेतृत्व को स्वीकार कर ले, लेकिन आने वाले कुछ समय के बाद, कुछ महीनों के बाद नीतीश कुमार की पार्टी और आरजेडी एक दूसरे में मर्ज कर जाएगी, एक नई पार्टी बनेगी। उसके बाद नीतीश कुमार केंद्र की राजनीति में रुख करेंगे और बिहार की गद्दी tejashwi yadav को सौंपेंगे, यानी कि tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाएंगे। और ये मांग लगातार आरजेडी की तरफ से की जा रही थी। जगदानंद सिंह कई बार कह चुके हैं कि नीतीश कुमार बड़े नेता हैं, उनकी बड़ी सोच है, तो ऐसे में उन्हें अब केंद्र की राजनीति जानी चाहिए और बिहार की सत्ता पे tejashwi yadav को बैठाना चाहिए। SushilKumarModi इन्हीं बातों को दोहरा रहे हैं और कह रहे हैं कि उन शर्तों पे, उस डील पे नीतीश कुमार खड़े नहीं उतरे हैं। और एक बार फिर से lalu prasad yadav को उन्होंने धोखा दिया है और इस धोखे का बदला तो lalu yadav लेंगे। बिहार लौटेंगे और लौटने के साथ ही बिहार की राजनीति में भगदड़ मचेगी, यूं कहे तो टूट भी हो सकती है। tejashwi yadav जो मुख्यमंत्री के करीब है, दस विधायक अगर आ जाते हैं तो आराम से ये सरकार चला सकते हैं। और यही बड़ी वजह बताई जा रही है। UpendraKushwaha के बयान और सुशील मोदी के दावे कहीं ना कहीं और इशारा जरूर कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में बिहार की राजनीति में बड़ा उलटफेर हो सकता है। tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाने के लिए lalu prasad yadav हर संभव प्रयास करेंगे। यहां तक कि जो डील की बात कही जा रही है कि आखिर क्या डील हुई थी, तो बीजेपी दावा कर रही है कि डील यही हुई थी कि दोनों पार्टियां एक दूसरे में मर्ज करेगी, एक नई पार्टी होगी और नीतीश कुमार को केंद्र की राजनीति में भेजकर बिहार की सत्ता tejashwi yadav को सौंप दी जाएगी। यानी कि मुख्यमंत्री tejashwi yadav बनेंगे, बिहार के मुख्यमंत्री होंगे, लेकिन इस डील पे नीतीश कुमार खड़े नहीं उतरे।
और यही बड़ी वजह बताई जा रही है कि lalu prasad yadav जैसे सिंगापुर से बिहार लौटेंगे वो तुरंत जो है वो तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाएंगे। क्योंकि महागठबंधन के पास जो पहले से आंकड़े थे सरकार बनाने के करीब थी, ऐसे में अगर कुछ विधायकों का समर्थन मिल जाता है तो सरकार जो है वो बिहार में तेजस्वी की बन सकती है। और यही बड़ी वजह बताई जा रही है कि lalu prasad yadav जैसे ही बिहार लौटेंगे राजनीति में भगदड़ मचेगी, नीतीश कुमार की पार्टी जो है वो टूट सकती है और tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाएंगे lalu yadav. चूंकि, चूंकि एक बार फिर से lalu prasad yadav को नीतीश कुमार ने धोखा दिया है। हालांकि राजनीतिक तौर पे यह बयानबाजी जरूर हो रही है, लेकिन नीतीश कुमार कब क्या कौन फैसला ले लेंगे किसी को मालूम नहीं होता है। शायद उनके बगल में बैठने वाले अधिकारी को भी यह मालूम नहीं होता है कि नीतीश कुमार कब क्या कहेंगे और कब क्या कर देंगे। राजनीति के चाणक्य कहे जाते हैं, 360 डिग्री की राजनीति करते हैं, तो इसीलिए नीतीश कुमार को भांपना और आंकना इतना भी आसान नहीं है किसी भी धुरंधर के लिए। बहरहाल इसको हम इतना ही देखते हैं टॉप। नमस्कार।